अब अगले साल की तैयारी शुरू हो रही है, यानी कि 25 तारीख से लगातार आपको अगला साल सौभाग्यशाली बनाने वाली जानकारी देना शुरू कर दूंगी। लेकिन आज भी आपसे साल 2018 की बात करना चाहती हूँ। अगर लक्ष्मी जो वक्त रहते प्रसन्न कर लिया जाए माँ को, तो छप्पर फाड़ कर पैसा मिलता है। इतना पैसा जिसका हिसाब भी आप नहीं लगा सकते। आज सबसे पहले तो लक्ष्मी जी की बात होगी। आज जानेंगे कि आखिर कैसे लक्ष्मी यंत्र की स्थापना से लक्ष्मी जी अगले साल छप्पड़ फाड़ कर पैसा देंगी। साथ ही आपको मालामाल बनाने वाली कुछ विशेष जानकारी भी होगी। साथ ही आपको बताएंगे कि पति से रोमांस कैसे बढ़ेगा। एक नाम आपके और आपके पति के बीच प्यार पैदा कर सकता है। कौन सा नाम है वो आज जानेंगे। आज शुक्रवार है, इसीलिए आपको माँ लक्ष्मी से जुड़े पांच महा उपाय बताने वाली हूँ। सबसे पहले आज का पहला महा उपाय जानिए। क्या आप पैसा और रुतबा चाहते हैं? ऐसे में आपको क्या करना है, एक मंत्र बता रही हूँ। ये मंत्र पैसे और रुतबे की सारी कामनाओं को पूरा करने वाला माना गया है। लक्ष्मी उपासना के लिए हो सके तो सादे साफ कपड़े पहने और इस मंत्र की रोज एक माला का जाप करें। मंत्र है क्षीरदाय धनदाय बुद्धिदाय नमो नमः, यशोदाय कीर्तिदाय धर्मदाय नमो नमः। जानते हैं आपको छप्पड़ फाड़ कर पैसा कैसे मिलेगा? आज शुक्रवार का दिन है, आपको लक्ष्मी के कुछ यंत्रों की जानकारी देने जा रही हूँ। ये यंत्र आपकी जिंदगी में पैसे की समस्या दूर करेंगे। श्री सिद्ध महालक्ष्मी यंत्र, इस यंत्र को आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। सिंदूर, घी और चमेली के तेल से पूजा स्थान की दीवार पर बनाकर लक्ष्मी बीज मंत्र का जाप करने से नए काम की, जो भी आप नया काम करना चाहते हैं, और पैसे में वृद्धि होती है। इसे सोने में धारण कर कर भी आप पहन सकते हैं। मंत्र ओम श्रीम नमः। लक्ष्मी सिद्ध यंत्र भोजपत्र पर कुमकुम, चंदन, केसर और गुलाब के इत्र से इसको बनाकर इसके समक्ष श्री सूक्त का 108 बार पाठ करने से, फिर इसको सोने के ताबीज में डालकर गले में धारण करने से धन और ऐश्वर्य प्राप्त होता है। मंत्र ओम ह्रीम क्लीम श्रीम ह्रीम नमः। अब आरोग्य प्राप्ति यंत्र क्या है? गायत्री मंत्र के जाप के साथ इस यंत्र का भोजपत्र पर अष्टगंध से निर्माण किया जाता है। इससे बीमार इंसान को पहनाया जाता है, लेकिन डॉक्टर को दिखाते रहें। आपको जो भी मंत्र बोलना है वो जानिए। मंत्र है ओम अरहम नमः मम वंचित पूर्य मनोकामना यंत्र। अब बात करेंगे। इस यंत्र को सोने में अपने आसपास रखना और या फिर इसको साथ में रखना नए काम में सफलता दिलाता है।
मंत्र ओम अरहम नमः, ओम ह्रीम नमः। एक और मनोकामना यंत्र, ये चांदी के कलश पर इस यंत्र को खुदवाकर पूजा के स्थान पर स्थापित कर दें। रोज लक्ष्मी मंत्र की जाप करें। इसको करने से धन संबंधित कामनाएं पूर्ण होती हैं। मंत्र ओम श्रीय श्रीय नमः। लक्ष्मी बीसा यंत्र, सफेद कागज पर कुमकुम, केसर और चमेली के इत्र से इस यंत्र का निर्माण करके माँ लक्ष्मी को जपा जाता है। ऐश्वर्य बीज मंत्र का जाप कर कर सोने में इस यंत्र को धारण करने से आर्थिक लाभ का योग बनता है। मंत्र क्या है? ओम ह्रीम श्रीम ह्रीम नमः। शो में आगे बढ़े उससे पहले आपको आज का दूसरा महा उपाय क्या है ये बताती हूँ। आपके आसपास सब धनवान बन गए हैं और आपके घर में पैसा नहीं आता। ऐसे में लक्ष्मी जी को सफेद चीज जैसे चावल से बनी खीर और दूध से बने पकवानों का भोग लगाएं। गृहलक्ष्मी माता या घर में सबसे बड़ी स्त्री को आदर देते हुए सबसे पहले उन्हें प्रसाद खिलाएं और उसके बाद आप खाएं। आपके घर में कभी भी पैसे की कमी नहीं होगी। याद रखिएगा, जिस घर में महिलाओं की इज्जत होती है वहां पैसे की कमी नहीं होती, इसलिए व्यवहार भी बदलें। लक्ष्मी जी की बात कर रही हूं तो आपको सुख और समृद्धि के बारे में भी जरूर बताऊंगी। सुख और समृद्धि दोनों अलग-अलग होती हैं। जरूरी नहीं है कि अगर आप समृद्ध हैं तो सुखी भी हों। दोनों का एक साथ मिलना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि अगर पैसा है तो उसके साथ दूसरी बहुत सी परेशानियां भी रहती हैं। लेकिन आपके घर में समृद्धि के साथ साथ सुख का भी वास हो, इसके लिए अब मैं आपको कुछ उपाय बताने वाली हूँ। चेकबुक, पासबुक, पैसे के लेने देने के कागजात, आपके इन्वेस्टमेंट के कागजात श्री यंत्र, कुबेर यंत्र के पास रखें। बिजनेस का लेखा जोखा रखने वाली किताब पर केसर के छींटे जरूर लगाएं। अमावस्या की रात या ग्रहण काल में एक लौंग, एक इलायची जलाकर भस्म बना लें। इस भस्म को देवी देवता के चित्र और अगर यंत्र हैं तो उन पर लगा कर रखें। किसी सूर्य नक्षत्र में ऐसे पेड़ की टहनी तोड़ कर ले आएं जिस पर चमगादड़ों का स्थायी निवास हो। इस टहनी को बिस्तर के नीचे रखकर सोएं। शाम के समय घर में झाड़ू पोछा ना लगाएं। गुरुवार के दिन किसी विवाहित महिला को सुहाग की चीज दें। चींटियों को शक्कर मिला हुआ आटा खिलाएं। अच्छा, ऐसा होता होगा ना कि एक दिन फायदे का और एक दिन नुकसान का, आप परेशान हैं। सोमवार को कमाया या बचाया तो मंगलवार को सब गवा दिया, ऐसा होता है क्या? ऐसा क्यों होता है? ऐसा होता है क्योंकि आपको हर दिन हर काम नहीं करना चाहिए। कुछ खास कामों के लिए कुछ खास दिन बने हैं। आप अगर उन दिनों में वो काम करेंगे तो जरूर सफलता मिलेगी। आइए पूरी बात समझाती हूँ। रविवार ये सूर्य देव का वार माना गया है। इस दिन नए घर में प्रवेश और सरकारी काम करने चाहिए। सोने की ज्वेलरी और तांबे की चीजों का खरीदना बेचना चाहिए। इस दिन मेटल की ज्वेलरी पहननी चाहिए।
सोमवार का दिन, सोमवार नौकरी वालों के लिए पद ग्रहण के लिए ये दिन है बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण। घर बनाने का काम इस दिन शुरू कर सकते हैं। लिखने का काम, दूध घी और कारोबार खरीदना बेचना इस दिन फायदेमंद होगा। मंगलवार, मंगल देव के दिन विवाद और मुकदमे से संबंधित कार्य करने चाहिए। मेडिकल से जुड़े इन लोगों को खास तौर से पूजा करनी चाहिए। लेकिन हाँ, ये सब तो करें, लेकिन डॉक्टर का इलाज जरूर साथ में करवाएं। बुधवार, इस दिन यात्रा करना चाहिए, ब्रोकरेज पाना चाहिए, प्लानिंग करना चाहिए, ये सब बहुत आसान होता है। लिखना, शेयर मार्केट का काम, कारोबार, लेखा जोखा, कमीशन, ट्रेडिंग, ये सब करना चाहिए। बृहस्पति देव के दिन यात्रा, धार्मिक काम या फिर हम ये बोल सकते हैं स्पिरिचुअल वर्क, बैंक के काम जरूर करने चाहिए। इस दिन कपड़े और ज्वेलरी खरीदना चाहिए, सरकारी काम करने शुरू करने चाहिए। शुक्रवार के दिन गृह प्रवेश, आर्ट का काम, कन्यादान करना महत्वपूर्ण होता है। ब्यूटी से जुड़ा कारोबार, ब्यूटी ट्रीटमेंट आप इस दिन ले सकते हैं। शनिवार के दिन मकान बनाना, टेक्निकल काम, गृह प्रवेश जैसे काम करें। प्लास्टिक, लकड़ी, सीमेंट, तेल, पेट्रोल खरीदना और इन्हीं में कहीं भी किसी भी तरीके का लेन देन करना शुभ है। अब आपको आज का तीसरा महा उपाय क्या है ये बताने का वक्त हो गया है। क्या आपके घर में बरकत नहीं बनी रहती? माँ लक्ष्मी रूठी हुई है? अपने घर में कच्ची जगह जरूर रखें। अगर ये जगह घर के बीचों बीच हो तो उसमें तुलसी का पौधा लगाने से घर में कभी धन की कमी नहीं रहती। किसी गमले या वास का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे पास कितने मैसेज आते हैं आपको पता है, जिसमें दर्शक उम्र से पहले बड़े दिखने की शिकायत करते हैं कि आप 30 के हैं और 40 के दिखेंगे। तो मैंने सोचा क्यों ना आज आपको बताऊं कि डार्क वाइन लिपस्टिक, अगर आप जवान दिखना चाहती हैं तो लिपस्टिक के हल्के रंग लगाएं, जैसे न्यूड, हल्का गुलाबी। इससे आप अपनी उम्र से ज़्यादा नहीं लगेंगी, कम लगेंगी। मॉइस्चराइज करना, त्वचा की बढ़ती उम्र में मेन रीज़न सूखी त्वचा है, इससे आपकी त्वचा की उम्र ज़्यादा दिखती है। इसीलिए अपनी स्किन को रेगुलरली मॉइस्चराइज करें, आपकी रियल उम्र से अधिक दिखने से बचेंगी आप। आई क्रीम का उपयोग करें। आई के नीचे की त्वचा, ये जो एरिया होता है, नीचे की जो स्किन होती है, ये बहुत सेंसिटिव होती है। तो फिर ऐसे में क्या करें, आई क्रीम लगाएं जिससे एक्स्ट्रा हाइड्रेशन की ज़रूरत होती है। मेकअप में इसका उपयोग ना करें, आप उम्र से अधिक दिख सकती हैं। फाउंडेशन लगाना ना भूलें, हालांकि मेकअप की परतें लगाकर आप उम्र से अधिक दिख सकती हैं, लेकिन इसे लगाना बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छे फाउंडेशन का उपयोग करने से आपकी उम्र कई वर्ष छोटी लग सकती है।
बहुत अधिक गहरा ब्लश लगाना। अगर आप उम्र से अधिक ना दिखना चाहती हैं तो बहुत हैवी ब्लश ना लगाएं, क्योंकि ज़्यादा अधिक ब्लश आपको अननेचुरल लुक देता है। इसलिए पीच और लाइट पिंक ब्लश का उपयोग करें जिससे आप रोज़ी रोज़ी लगें। कई लोग बहुत ज़्यादा लिप लाइनर का यूज़ करते हैं, बहुत डार्क डार्क लिप लाइनर लगाते हैं। ये एक आम आदत है। अगर इससे अधिक मात्रा में लगाया गया तो आपकी उम्र अधिक दिख सकती है। ऐसे लिप लाइनर का उपयोग करें जो आपकी लिपस्टिक से मैच करे। अगली चीज़ है कंसीलर। हम जानते हैं कि आप चेहरे की रेखाएं छुपाना चाहते हैं, लेकिन कंसीलर का बहुत ज़्यादा उपयोग करने से लाइन ज़्यादा दिखती हैं। इसकी बजाय कंसीलर की थोड़ी सी मात्रा ज़रूरत के हिसाब से ही लगाएं, ज़्यादा ना लगाएं। दुनिया का सबसे खूबसूरत रिश्ता है पति और पत्नी का रिश्ता, और इसको स्पेशल बनाने के लिए हर हस्बैंड को वाइफ को कुछ स्पेशल नामों से बुलाना चाहिए। कुछ ऐसे नाम जिसे पति जब बुलाएंगे तो वही वाइब्रेशन क्रिएट होगी। कैसे हैं वो नाम, चलिए आपको बताते हैं। अगर आपके हस्बैंड बहुत स्वीट हैं तो अपने पति को हबी बुलाएं। हस्बैंड भी अपनी वाइफ को हनी, स्वीटी या शुगर कह सकते हैं। जब भी आपके पति आपके नज़दीक हों, आपके साथ अकेले हों, तो आप उन्हें आप my man, hero इन नामों से पुकार सकती हैं। पति के साथ फ़ोन पर बात करते हुए भी आप इन नामों से उन्हें पुकार सकती हैं। इससे उन्हें अच्छा लगेगा और छोटे मोटे मनमुटाव दूर होंगे। हमारे देश में महिलाएं अपने पति को काफ़ी पुराने तरीके से अभी भी बुलाती हैं, जो सुनने में अच्छा भी लगता है, जैसे कि अजी सुनते हो। और कुछ पत्नियां तो बच्चों के नाम पर, मतलब बच्चों के नाम से डैडी को बुलाते हैं कि जैसे अमित के डैडी सुनते हो, चिंटू के पापा। लेकिन अगर आप प्यार दिखाने के लिए कई और नामों से अपने हस्बैंड को बुला सकती हैं तो ज़रूर कीजिए। बच्चा, सोना, बाबू, जान, बेबो, जाने मन, अलग अलग नामों से। अगर आपके पति के साथ आपके रोमांटिक रिलेशनशिप अच्छे हैं, लव मैरिज हुई है, तो आप उन्हें बड़े आराम से रोमियो, रांझा, मजनू बुला सकती हैं। आज प्यार मोहब्बत की इतनी बातें हो ही रही हैं, तो ऐसे में क्यों ना अगर मैंने आपको आपके प्यार को बनाए रखने के लिए और प्यार पाने के लिए उपाय नहीं बताए तो फिर क्या फ़ायदा होगा, कुछ छूट जाएगा। तो चलिए सही तरीके जान लीजिए। मोर की कलगी रेशमी कपड़े में बांधकर जेब में रखने से आपका प्यार कभी भी आपसे दूर नहीं होगा। श्वेत अपामार्ग की जड़ को घिसकर तिलक करने से प्यार आपके अलावा किसी और की तरफ नहीं देखेगा। औरतें या लड़कियां अगर अपने माथे पर आंखों के बीचों बीच लाल बिंदी लगाकर उसे देखने की कोशिश करें और अगर कुछ समय बाद बिंदी खुद को दिखने लगे तो समझ लें कि आप में सम्मोहन शक्ति जग गई और जो भी आपसे प्यार करेगा वो आपके अलावा कभी किसी और को नहीं देखेगा। गुरुवार को मूल नक्षत्र में केले की जड़ को सिंदूर में मिलाकर पीसकर डेली तिलक करने से पति का अट्रैक्शन मिलता है। अगर अभी तक आपको प्यार नहीं मिला और आप किसी को चाहते हैं तो ये तिलक लगाकर उसके सामने जाएं, आपकी बात बन जाएगी।
गेंदे का फूल पूजा की थाली में रखकर हल्दी की कुछ छींटे मारें और गंगा जल के साथ पीसकर माथे पर तिलक लगाएं। इससे भी अट्रैक्शन बढ़ती है। सफेद गुंजा की जड़ को घिसकर माथे पर तिलक लगाने से आपका प्यार आपके हमेशा कंट्रोल में रहेगा। शो में बीच में रुककर आपको आज का चौथा महा उपाय क्या है मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने वाला, ये बताती हूँ। क्या जल्दी जल्दी मालामाल होना चाहते हैं? शुक्रवार के दिन दक्षिणावर्ती शंख में पानी भरकर भगवान विष्णु का अभिषेक करें। इस उपाय से मां लक्ष्मी जल्दी प्रसन्न हो जाती हैं और साधक को मालामाल कर देती हैं। आइए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप का। क्योंकि आज मां लक्ष्मी की बात हो रही है तो चलिए आपको एक खास टिप देते हैं। अगर आपके पास पैसे नहीं टिकते तो अपने बटुए में एक ऐसा चांदी का सिक्का रखें जिस पर मां लक्ष्मी बैठी हुई हो और सिक्के बरस रहे हों। ये सिक्के आराम से ज्वेलर पे मिल जाते हैं और महंगे भी नहीं होते। आपके पास पैसा टिकने लगेगा। एंटरटेनमेंट की बात बाद में, अपने फ्यूचर को सुधारने के लिए राशि के हिसाब से एक टिप कीजिए और असर देखिए। सबसे पहले मेष राशि की बात। सेब खाएं, घर वालों को खिलाएं, गरीबों में भी बांटें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 59%। वृश्चिक राशि वाले लोग चींटियों को मीठा या फिर आटा डालिए। किस्मत साथ दे रही है 66%। मिथुन राशि वाले लोग गरीबों को दूध दान में दीजिए। भाग्य साथ दे रहा है 62%। कर्क राशि वाले लोग गणपति जी की कल पूजा जरूर करें। किस्मत आपका साथ दे रही है कल 55%। सिंह राशि के लोग कल किसी भी तरीके के नशे से दूर रहिए आप। भाग्य साथ दे रहा है आपका 45%। कन्या राशि वाले लोग हलवा नाश्ते में करें और किसी को खिलाएं भी। भाग्य साथ दे रहा है आपका 65%। तुला राशि के लोग कल सुबह उठते ही फोन पे भजन लगा लीजिएगा। किस्मत साथ दे रही है आपका 69%। वृश्चिक राशि वाले लोग सूर्य को प्रणाम कल जरूर करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 62%। धनु राशि वाले लोग कल लौकी की सब्जी खाइएगा। लक सपोर्ट कर रहा है आपको 51%। मकर राशि के लोग कल के दिन गाय को रोटी आप जरूर खिलाइए। लक साथ दे रहा है आपका 57%। कुंभ राशि के लोग कल हनुमान जी का टीका मंदिर से घर लेकर आइए और अपने माथे पे लगाइए। किस्मत साथ दे रही है आपका 64%। और मीन राशि के लोग कल के दिन नॉनवेज बिल्कुल ना खाएं, हो सके तो एग को भी अवॉइड करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 54%।
फेसबुक पर पलक गुप्ता ने हमारे साथ सवाल किया है, उनके बच्चे का पढ़ाई में मन नहीं लगता, इसका उपाय जानना चाहती हैं। पढ़ाई में मन लगाने के लिए बच्चे के बोले, बच्चे को बोलें कि अपने स्टडी रूम के या अपने बेडरूम के या जहाँ भी बच्चा पढ़ता है वहाँ के नॉर्थ ईस्ट में माँ सरस्वती की छोटी सी ब्रास की मूर्ति लगाएं और शुरुआत नीला फूल चढ़ाकर करें। इससे राहु कंट्रोल में रहेगा और पढ़ाई में मन लगेगा। शो के आखिर में आपको आज का पांचवा और आखिरी महा उपाय बताते हैं। क्या प्रमोशन नहीं हो रहा है आपका? माँ लक्ष्मी आपकी सफलता में मदद नहीं कर रही हैं क्या? इसके लिए हर महीने सैलरी का एक हिस्सा नियम से मंदिर में भगवान के चरणों में रखें और फिर उसे श्रद्धा अनुसार गरीबों को दान करें। इतना दान नहीं करना है कि आपको तंगी हो जाए। भगवान को श्रद्धा चाहिए, पैसा नहीं। सिर्फ ग्यारह रुपये भी दिल से दान करेंगे तो चलेगा, लेकिन नियम पक्का रखिए और गरीबों की मदद कीजिए। कुछ ही वक्त बाद आपके प्रमोशन के योग बनेंगे। कल होगी आपकी आईब्रो की बात, कैसे आपकी आईब्रोज जासूस की तरह काम करती हैं, हर राज खोलती हैं, ये कल जानेंगे। साथ ही आपकी हथेली पर धन के सात संकेत भी दिखाऊंगी और भी बहुत सारी बातें करूंगी, लेकिन ये कल। अब मुझे इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.